अरे जाने कहाँ मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर।
मशहूर गायक मोहम्मद रफी और गीता दत्त के गाए इस गाने को किसने नहीं सुना है। यह गाना है महान फिल्मकार गुरुदत्त की classic film mister and Mrs 55 का।
किसकी अदाओं पे मर गया जी, बड़ी बड़ी अखियों से डर गया।
इस फिल्म के हीरो थे गुरुदत्त और हीरोइन थी सौंदर्य की देवी मानी जाने वाली madhubala. लेकिन इस फिल्म में गुरुदत्त और madhubala की जोड़ी के अलावा एक और जोड़ी थी और उस जोड़ी ने इस फिल्म को खास बना दिया। इस जोड़ी ने इसी मशहूर गाने पर अदायगी की थी। यह जोड़ी थी लीजेंडरी कॉमेडियन जॉनी वॉकर और जूली की।
यहाँ उसे लाए काहे को बिना काम रे, जल्दी जल्दी ढूंढो के।
आज भी जब यह गाना कभी टेलीविजन पर या मोबाइल पर आप देखते हैं तो आप इस गाने पर अदायगी करने वाली एक्टर्स की खूबसूरती पर फिदा हो जाते हैं। लेकिन क्या आप डिम्पल वाली इस हीरोइन को जानते हैं? इस वीडियो में मैं ऋतिक पांडे डिम्पल वाली उसी हीरोइन के बारे में बात करने जा रहा हूं, जिनके हाल ही में सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुए हैं। तो आप कीजिए थोड़ा इंतजार और बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, 1955 में release film mister and Mrs 55 का निर्माण और निर्देशन गुरुदत्त ने किया था। इस फिल्म में गुरुदत्त, madhubala और जॉनी वॉकर के अलावा Yashmin ने रोल किए थे। Yashmin ने जूली का किरदार निभाया था और इस किरदार ने Yashmin को घर-घर में काफी लोकप्रिय कर दिया था।
के गाल पर उससे ज्यादा खूबसूरत गड्ढा पड़े हैं?
शायद।
तो फिर मुस्कुराओ ना। हैं?
Yashmin का असली नाम vinita bhatt था, जिनका जन्म कश्मीरी परिवार में 3 अप्रैल 1937 को अविभाजित भारत के रावलपिंडी में हुआ था। रावलपिंडी आज के समय में तो पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन उस वक्त भारत और पाकिस्तान का विभाजन नहीं हुआ था, इसलिए रावलपिंडी उस वक्त भारत का ही हिस्सा था। Yashmin ने भारत के अलग-अलग हिल स्टेशनों में रहकर अपनी पढ़ाई की और उसके बाद वह अपनी उच्च शिक्षा के लिए बंगलोर चली गई और बंगलोर में वह स्टेज थिएटर में से जुड़ गई। पढ़ाई के साथ साथ Yashmin ने कुछ स्टेज शो भी किए। ऐसे ही एक स्टेज शो में गुरुदत्त साहब भी आए हुए थे और वे Yashmin के अभिनय का कायल हो गए। उन्होंने Yashmin को कहा कि वह उन्हें अपनी फिल्म में कास्ट करना चाहते हैं। इसके बाद गुरुदत्त ने उनके कुछ फोटोग्राफ खींचे और मुंबई चले गए। मुंबई आने के बाद उन्होंने Yashmin को खत लिखा कि वो उन्हें अपनी आगामी फिल्म मिस्टर एंड मिसेज 55 में कास्ट करना चाहते हैं, पर गुरुदत्त साहब की कुछ शर्तें ऐसी थी जिन्हें Yashmin मानना नहीं चाहती थी, इसलिए उन्होंने इस फिल्म को ठुकरा दिया। इसके कुछ दिन बाद Yashmin मुंबई आई। प्रसिद्ध अभिनेत्री नरगिस के भाई अनवर हुसैन उनकी पहचान के थे। उनकी बदौलत Yashmin को रंजीत स्टूडियो के मालिक चंदूलाल शाह ने एक फिल्म में छोटा सा रोल दिया। इस फिल्म की शूटिंग महबूब स्टूडियो में होती थी, जहां गुरुदत्त भी शूटिंग करते थे।
एक दिन यास्मीन की मुलाकात फिर से गुरुदत्त से हुई। इस बार वह गुरुदत्त को इनकार नहीं कर पाई और इस तरह उन्हें अपने जीवन की सबसे बड़ी फिल्म मिली। पर उनका फिल्मी सफर शुरू होते ही खत्म भी हो गया, क्योंकि 1955 में उनकी film mister and Mrs 55 release हुई और उसी साल उन्होंने फिल्म जगत को छोड़ भी दिया, क्योंकि उस वक्त थ्री हेडेड कोबरा नाम की हॉलीवुड फिल्म भारत में ही बन रही थी और उस फिल्म के मेकअप आर्टिस्ट थे जिमी विनिंग्स। इन्हीं जिमी विनिंग्स से यास्मीन को प्यार हो गया और उन्होंने नवंबर 1955 में ही उनसे शादी भी कर ली और फिर यास्मीन ने शादी के बाद किसी भी फिल्म में काम नहीं किया। इस तरह यास्मीन ने अपने पूरे कैरियर में मात्र दो ही फिल्मों में काम किया। आज के जमाने में यास्मीन कहाँ रहती हैं अभी तक किसी को पता नहीं। कुछ लोगों का कहना है कि वो आधी रशियन थी और आधी इंडियन थी, इसलिए शादी के बाद वो विदेश चली गई। साथ ही कुछ लोगों का यह भी कहना है कि उनका बेटा स्पाइस जेट में पायलट है और यास्मीन डिमेंशिया से पीड़ित हैं। तो दोस्तों, आप यास्मीन के बारे में क्या कहना चाहते हैं? आपके पास यास्मीन से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो अवश्य साझा करें। यह वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में आप हमें जरूर बताएं। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारियां लेकर हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।